बारत में कोरुना संक्रमन का कहरब दूसरे देशों की तुलना में कम है, हलाकि संकट अभी चला नहीं है, हर दिन करीब 40,000 नई लोग संक्रमित हो रहे हैं गुरुबार कुस्वास्ते मंत्राले की ओर से जारी आकडो के अनुसार पिछले 24 गंटे में 41,806 नई कोरुना केस सामने आये और 581 संक्रमितों की जान चली गई वही पिछले 24 गंटे में 39,130 लोग कोरुना से ठीक भी हुए हैं, यानि कि कल 2,095 एक्टिव केस बर गए वर्तमान में कोरुना एक्टिव केस चार लाग से जादा हैं, देश में 4,32,000 लोग अभी भी कोरुना से संक्रमित हैं, जिनका इलाज चल रहा है कोरुना से अब तक कुल 4,11,989 लोगों की मौत हो चुकी है, अच्छी बात ये है कि अब तक कुल 3,1,44,000 लोग ठीक भी हुए हैं, मामारी की शुरुआत से अब तक कुल 3,9,87,000 लोग संक्रमित हुए हैं स्वास्ते मंतराले के अनुसार 14 जुलाई तक देश भर में 39,13,00,000 कोरुना वैक्सिन के डोज दिये जा चुके हैं, बीते दिन 34,97,000 टीके लगाए गए, वही भारती आर्यू विज्ञान अनुसंधान परिशत के अनुसार अब तक 43,80,000 कोरुना टेस्ट किये जा चुके हैं, बीते दिन करीब 19,43,00,000 कोरुना संपल टेस्ट किये गए, जिसका पॉजिटिविटी रेट 3% से कम है, देश में कोरुना से मृत्ति उदर 1,33% है, जबकि रिकवरी रेट 97% से जादा है, एक्टिव केस डेर 50 से कम है, कोरुना एक्टिव केस मामले में दुनिया भारत का छठा इस्थान है, कुल संक्रवितों के संख्या के मामले में भी भारत का दूसरा इस्थान है, जबकि दुनिया में अमेरिका ब्राजील के बाद सबसे जादा मौत भारत में हुई है, कोरुना वाइरस से जुरी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहे हमारे चैन